दोस्तो फिर एक बार स्वागत आपका हमारे यूटूब चैनल SD SPORTS 95 में तो दोस्तो आज की इस खास वीडियो में हम PKL सीजन 9 के टॉप 10 रेडर्स देखेंगे नो मुकाबले खेले जाने के बाद के दोस्तो PKL सीजन 9 के टॉप 10 रेडर्स की बाद करे तो अरजुन देशवाल मंचित दहिया और असलमी नामदार इन खिलाडियों ने काफी अच्छा प्रदशं किया है और वही नविन कुमार और विकास कंडोला भी काफी अच्छा अब तक तो कोई भी खास प्रदशन नहीं कर पाए तो दोस्तो हम इसी तरह से जल्दी टॉप 10 डिफेंडर्स की फीडियों भी लेकर आएंगे तो ये फीडियों काफी ज्यादा इंट्रस्टिंग होने वाली है इसलिए फीडियों में हमारे साथ अंत तक जरूर बने रहे फीडियों में आगे बढ़ने से पहले दोस्तो अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ हिमें साइट के बेल को भी प्रेस कर दें तो फिर चलिए बिना देरी की एफ फीडियों को स्टार्ट करते हैं दोस्तो लिस्ट में नमबर दस पर दोस्तो लिस्ट में नमबर आट पर मोचु थे बेंगलुरू बुल्स के विकास कंडोला इनके दो मुकाबलों में 16 रेड पोईट थे दोस्तो लिस्ट में नमबर 7 पर मोचू थे बेंगलोर बुल्स के एक और खिलाडी भरत फुडा इनके दो मुकाबलों में 17 रेड पॉइंट्स है दोस्तो लिस्ट में नमबर चे पर मोचु थे पुने रिपल्टन के मोहित गोयत इनके भी दो मुकाबलों में 17 ही रेड पॉइंट्स है लिस्ट में नमबर पाच पर मोचु थे बेंगाल वारियर्स के कप्तान मनिंदर सिंग इनके दो मुकाबलों में 18 रेड पॉइंट्स है लिस्ट में नमबर चार पर मोचु थे पतना पायरेट्स के सचिन तनवर इनके दो मुकाबलों में 18 रेड पॉइंट्स है तो लिस्ट में नमबर तीन पर मोचु थे पुने रिपल्टन के असलम इनामदार इनके दो मुकाबलों में 19 रेड़ पॉइंट्स है तो नमबर दो पर मौझू थे हर्याना स्टीलर्स के मंजित दहिया इन्होंने सिर्फ एक ही मैच के लाहे और उसमें 19 रेड़ पॉइंट्स है और नमबर एक पर मौझू थे जेपूल पिंग पैंथर्स के अरजुन देशवाल इनके दो मुकाबलों में 25 रेड़ पॉइंट्स है थैंक्स फर वाचिंग दिस वीडियो दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही मिलते है अगले वीडियो में और आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए